Bollywood News Network में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे sai ketan rao, जो इस समय बिग बॉस ओटीटी 3 के घर में हैं, ने वीकेंड का वार पर एक बड़ा खुलासा किया। जब AnilKapoor ने उनसे शादी के इरादे के बारे में पूछा और उनकी कथित गर्लफ्रेंड shivangi khedkar के बारे में ताना मारा, तो साई ने उनका मजाक उड़ाने की कोशिश की, लेकिन चैट के अंत में उन्होंने शिवांगी के साथ अपने रिश्ते को स्वीकार कर लिया। बिग बॉस ओटीटी 3 के घर में वीकेंड का वार हुआ। AnilKapoor ने शो की शुरुआत हल्के फुल्के अंदाज में करने की कोशिश की और प्रतिभागियों से बात करते हुए उन्होंने sai ketan rao की शादी की तैयारियों के बारे में पूछा। मैंने सुना साई, आप साल शादी कर रहे हैं। जब अन्य प्रतियोगी यह सुनते हैं तो वे कहते हैं हाँ सर और ताली बजाते हैं। कपूर साई को शादी के बारे में ताना मारते हैं और अरमान और रणवीर से पूछते हैं कि शादी का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है। रणवीर का मानना है कि लड़की पाना जरूरी है। अरमान शर्माते हुए स्वीकार करते हैं कि साई की एक लड़की है। AnilKapoor इमली अभिनेता से लड़की के बारे में सवाल करते हैं और वह कहते हैं, मम्मी देखेगी लड़की। AnilKapoor उन्हें चिढ़ाते हुए कहते हैं, कोई नहीं, मैं पूछूंगा शिवा, शिवांगी वो नहीं, शिवानी से। चिंता मत करो, मैं शिवा से पूछूंगा, शिवांगी से नहीं, बल्कि शिवानी से। इसके बाद मेजबान प्रतियोगी शिवानी कुमारी से सवाल करता है, जो स्वीकार करती है कि वह नहीं जानती। AnilKapoor पूछते हैं, ऐसा तो नहीं साई, गले में आप जो अंगूठी पहनी है वो किसी और की उंगली में जाने वाली हैं। साई मुस्कुराते हैं और शर्माते हुए कहते हैं, यह किसी दिन होगा। Bollywood अभिनेता होस्ट तब टिप्पणी करते हैं कि अंगूठी काफी जानी पहचानी लगती है और पूछते हैं कि क्या उनके साथ मंच पर कोई और भी मौजूद था। कृतिका मलिक का मानना है कि AnilKapoor सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। फिर वह सई से खुलकर बात करने के लिए कहता है और वह शर्माते हुए और मुस्कुराते हुए कहती है, हाँ सर। उस रात बाद में नेजी को इमली अभिनेता को सचेत करते हुए देखा गया कि उसका रहस्य उजागर हो गया है। वह उसे यह भी बताता है कि उसे लगता है कि सई और shivangi khedkar बहुत करीबी दोस्त हैं। अपनी पसंदीदा एक्ट्रेस और शो के बारे में अधिक अपडेट के लिए Bollywood News Network को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।